तो देखे कितना बढ़िया मज़ेदार टेस्टी सेव पूरी बनकर त्यार हो गया है बहुँ जादा टेस्टी चटपटी हलो गाइस नमस्ते आज के रेश्पी में चटपटी सेव पूरी बनाएंगे तो आप पूरी बनाने के लिए कटोरी मैदा ले लिए हैं दो चमज बेसल यहां दो चमज सूजी ले लिए हैं दो चमज सूजी आधा चमज नमक यहां दो चमज तेल डालते हैं रिफाइं ते इस तरिके से पूरी बनाने से बहुत खासता बनते हैं तो सभी को मिला लेते हैं, थोड़ा थोड़ा पानी डाल कर डोल लगाते हैं, यहां डोल लग गिया है, पांच इनिट के लिए रखते हैं, ढ़के साइड ही, ते हां हरी चटनी बना लेते हैं, हरा धनिया डालते हैं, दो हरी मिर्च, एक छोटा टूड़ा अधरक का, चार कली लसुन, यहां भूना हुआ मूंफली ले लिए हैं, यहां पे नमक डालते हैं, डाल के सभी को पीस लेते हैं, आप चकनी बन के तियार हो गिया है, थोड़ा सा और राटक को चिकना कर लेते हैं तो चली बनाते हैं, थोड़ा सा सुखा मैदा छिड़ा के बेल लेते हैं, यहां पूरी बनाने के लिए इदम पतला बेलना है, रोटी की तरह, देखे रोटी की तरह पतला बेल ली हैं, तो फोक से इस तरीके से होल कर दीजिएगा, पूरी तलते समय खीलेंगे नहीं, पास ले लिए हैं, इससे हम कट करते हैं, जो इस ट्राटा है, निकाल लेते हैं, पापड़ी को रखते हैं, पलेट में, तो इसी तरीके समसाभी पापड़ी बेल लेते हैं, तेहां पे पूरी बेल कर त्यार कर लिए हैं, सभी को पलेट में निकाल के रखते हैं, ग्याइस पे तेल गरम होले के लिए रख दिया है, तो पूरी को डालते हैं, जादा तेल गरम नहीं होना चाहिए, हलका गरम होना चाहिए, तेहां पूरी डालते हैं, तो दोनों तरब यहां पापड़ी बहुत अच्छे से बन रहा है गैस का फिम लो मिडियम रखिएगा दोनों तरह से पूरी अच्छे से सीख गया है फराई हो गया है तो निकालते हैं निकाल के रखते हैं तो देखिए कितना बढ़ी है इसका कलर आया है यहां पूरी बनकर त्यार हो गया है सावी पुलेट में निकाल लेते हैं पूरी बन कर त्यार हो गया है चलिए पलेटी करते हैं पापड़ी यहां पे पूरी डालते हैं तो देखिए कितना के रेस्पी दम करण्ची पूरी बनकर त्यार हूए आलू डालते हैं तेहां आलू डाल दी है आलू में चाट मसाला थोड़ा सा निर्ची पॉड़र डाल कर मिला दिये थे हैं टमाटर इस तरीके से सेव पूरी बनाईए गना बहुत ज्यादा टेस्टी बनेंगे बहुत यह सान तरीका से बन जाता है चटपटी कटा हुए प्याज हरी चटनी डालते हैं तेहां पर इमली के खट मीठी चटनी डालते हैं यहां दही डालते हैं यहां सेव डालते हैं तो देखें कितना बढ़िया मज़ेदार टेस्टी सेव पूरी बनकर त्यार हो गया है बहुत जादा टेस्टी चटपटी यहां सेव पूरी बनकर त्यार हो गया हैं बहुत जादा टेस्टी बने हैं तो एक बार अपने घर में ट्राई जरूर किजिएगा बहुत जादा टेस्टी बनेंगे अगर मेरी रेस्पी अच्छी लगती है तो लाइक, सस्क्राइब, सेयर जरूर किजिएगा फिर मिलते हैं अगले वीडियो में थाइंक्यू तो इस तरीके से खा सकते हैं बहुत जादा टेस्टी बने हैं एक बार राई जरूर किजिएगा